क्या कॉफी लबल है कॉफी लगबक सभी को पसंद है स्टार्बक्स और सिलसिल गई जाने का सपना होता है मेरा अपी तक पुरा नहीं हुआ है लेकिन अब यह मेरा अधुरा सपना पूरा होगा घर पे क्यों भी मैं ले आया हूँ यहां पे कॉफी मेकर मसीन जी हां अब भाई पे बनाएंगे एस्प्रेसो भाई नाम भी बनाने आता है कैपिचीनो और जो भी चीनो मीनो मोचा आता है सब बनाएंगे इसमें और निज़ा करींगे रियल कॉफी को लेकिन उससे पर जानते है इस मसीन के फीचर यह कॉफी मसीन आती है पंद्रा बार हाई पेसर के साथ इसमें हमें मिलता है पेसर कंट्रोल नॉप साथ ही एक्जिस्टेबल मिल्क फो तिंग यह मॉडल है इंपीरियल ब्रांड है एगाव और यह मसीन आती है पूल एक साल की वरांटी के साथ और बातकर इसके रिसेंट प्राइस की तो आप लोग सामनी स्क्रीन पर देख सकते हैं एमें जहां से ले सकते हैं लिंक की इंडेस्क्रिप्शन और बातकर इस मसीन के स्प्रिफिकेशन की तो यह आती है 1.5 लिटर वाटर काई के साथ रिमॉएबल का फोल्डर है एंटे गिफ फंक्शन है इसकी बोडी में एक्जिसेबल स्टीम एक्जॉस्ट स्ट्रेंग्ट है इसमें पिछले समसी में कॉफी बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन इसमें हमें नॉमल कॉफी नहीं लगती है इसम कॉफी बीन लिगने कमिनाट यह तो बीन से इसमें क्या जाएंगी तो भाई इसका भी उपाय है इसमें पीछना पड़ेगा तो इसको पीछने के लिए हमारे पास एगा होगा है यह कॉफी ग्राइंडर इसमें हम लोग इन बीन को पीछेंगे आये देखते हैं इस बॉक्स हम लोग कॉफी को पीछेंगे कि कुछ ऐसा होता है और यह रीड है इसका हमें इसमें बंद करना होगा और यहां पे इसका बटन लगा हुआ है इसको जैसे दबाएंगी इसमें कॉफी ग्राइंड होना चालू हो जाएगी है ने का फिमोस तो इसका धेकन ट्रांस्परेंट है जिसे कि हमें अंदर पीस्ते हुई कॉफी बीज साफ साफ दिखेंगी और हम अपनी ज़रोत के हिजाब से उनको बारी क्याफी मोल्टा रखेंगे अब तो कॉफी बारा शाक्योत हैं और जानते हैं कि इसमें कॉफी कैसे बनती है तो मस्कीन को ओन करेंगे यह ओन हो गई और यह पर जो आपको ग्रीन अकन दिख रहा यह जब फेली हो जाए गहागा यानिकि हमारी मस्कीन तयार है मैंने पहले साउन करी थी इसलिए स्टेडी हो गया है और अगर यह ब्लिंक कर रहा होगा तो इसका मतलब यह कि अभी यह कॉफी बनाने के लिए तैयार नहीं है पर यह पर हमारी एस्प्रसो बनके तैया जाए है कितनी आस्ताथ इसमने हमने सिफ हैंडल लगाया उसमें कॉफी भरी यहां पर बटन दबाया पर नी दबाने के बाद कुछ सेटन विट किया और एस्प्रसो सीधा बनके बाद अब इसमें आप उसे काप में लेकर दिखाता हूं यह इसका कलर कुछ ऐसा होता है और इसमें मैं चीनी मिला हुआ तकि बिना चीनी के मुझे यह अच्छी नहीं लेगी मुझे पता है यह चीनी का पकट और एस्प्रसो में गया अहां एक दम और इसमें में जो आप 15 बाद का प्यसे मिलता है वो कंपरिटिवली मुच बैटर है हर एक कप एक स्ट्रॉंग एक्स्प्रसो बनाने के लिए अब बनाएंगम कैपचीन कैपचीन बनाने के लिए में मेलिक फॉडिंग करना है उसके लिए हमने यह पर दूसरी बटन के दबाना है अब यहां पर के बिलिंग कर रही है और जब बिलिंग करना बन कर देशा हमाले कि मसीज फ्रोधिंग लिए तैयार हो गई यहां पर एक information अगर दोनों light blink कर रही है इसका मलब आपने दोनों बटन दबाक रखें कलती से यह दखो तो इस बात को धान रखना हमें सिप एक बार में एक ही बटन को यूज करना है तो हम लोग मिल्क फ्लोदिंग करेंगे तो इसको चाहिए हमें मिल्क फ्लोदिंग का जार जो कि मेरे पास नहीं है इसलिए मैं बीकर का यूज कर रहा हूं ठीक है आप लोग जाड़ ले सकते हैं मैं आपको इसकी बी लिंग देस्क्रिप्समें में लिदूंगा ठीक है तो सबसे पर एक बार मसीन को हलका चलाना है नो घुमाके मसीन एक दम तयार है अब इस नोजल को लाना है और बीकर करना डालना है स्टार्ट क्या दूद्ध फेक्टना तो अब हलका सा हिलाना होता है ताकि जो फेना है पूर्य दूद में मिक्स हो जाए अब इसमें डालेंगे दूद्ध अब की बार पक्का कैपेचीनों बन रही है देखके पता लग रहा है इसके अंदर काफी ज़्यादा फेना है लिगन बस एक कमी रह गए उस जाइंग की ऐसा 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 बनाते है वह दो एक्स्प्रियेंस के बाद बन जाएगी आप इसे करते हैं काफी स्मूध और पहली बार के साफ से बहुत अच्छी फ्लोटिंग करने को तुरन बड़ हमें इस इसको पोच देना है देखो मैंने तुरन नहीं पोच सब दूद्ध यहां पर जम गया अब हमें इसे निकाल के धूना होगा और हां इसे खाली भी चला देना है ताकि इस इस इसको भी निकाल के साफ कर लेना यह पूरा निकल जाता है यहां पर सब वेस्ट गिरा होगा और यह भी निकाल लेंगे और इसा अलाम से दोलेंगे किस में पी देखो जब वीडियो कंप्रेट होगे तब मुझे यह कप मिला तो भाई इस वीडियो को जादा से लागों तक सेयर को ताकि बाकि को भी जान पाइं कि हम भाय पेश्ट आब अक्सों सीडियो काफी बना सकते हैं अगर आशकर वीडियो इंस वामेट के लगा और वीडियो को लाइक को सब्सक्राइब को हमाई चैनल को और कमेंट में और मस्ट और मस्ट बटाओ इसके हम लोग टेस्